सद सार निच निच पाली भासा का सद यानी शब्द है मगर आज निच को कोई नहीं जानता बलद नीच को सब जानते हैं नीच का आर्थ सब इस्तेमाल करते हैं और नीच सब्द बहुत ज्यादा प्रैक्टिस में है और ये बहुत खराब सब्द माना जाता है बहुत निगेटिव सब्द माना जाता है अपमान जनक और गाली सूचक सब्द माना जाता है इन्फिरिटी या निच होना या डाउन होन या डिप्रेस होना या दलित होना, ये सारे सब्दों का सिनोनिम यानी परियावाची है, वर पाली भासा में नीच कोई सब्द नहीं है, पाली भासा के अंदर निच सब्द है, और निच जो सब्द है, वो पाली भासा के सारे साहित्ते में बहुत उचा सब्द है, पहले समझ भग्रवान बुद्ध की एक गाथा में है अनिच्यवत संखारा तो यहाँ अनिच्यवत संखारा बेसिकली है क्या यह बहुत मशूर गाथा है जो भग्रवान बुद्ध की है इसमें अनिच्यवत संखारा का मतलब है कि निच्य माने होता है नित्य नित्य यानि पर्मानेंट जो कभी ना खतम होता हो जो हमेसा रहता हो जिसको बात की संस्कारित भाषा में शाश्वत बोलते हैं यानि कि पर्मानेंस तो पर्मानेंस जो होता है उसको बोलते हैं निच निट्य बात की भाषा में संस्कारित में निट्य बोलते हैं और अगर एक लगा देते हैं तो ये हो ज़ाता है अनित्य और पाली में इसको बोलते हैं अनिच्य यानि कि जो छड़भंगुर धने जो पर्मारनेंट नहीं है जो हमेशा बदलतार रहता है जो रूकता रहता है då यहां जो गहते हैं है अनिच्य आन». इसका मतलब यह है कि जो हमारा संखारा है यानि यो बोडी के अंदर जो हमारे किरिया चलती रहे हैं यो कोड हैं हमारे वो पर्मानेंट नहीं है वो बदलते रहते हैं लगातार बदलते रहते हैं इसलिए उनको कमांड करना चाहिए उनको कंट्रोल में करना चाहिए तो यहां जो निच्च सब्द है, निच्च का मतलब नित्य है और भगनवान बुद्ध ने सारे अनिच्च को पार करते हुए निच्च को देखा यानि जब उन्होंने पर्मनेंट चीज को देखा, पर्मनेंस को देखा, जहां सब कुछ स्थिर हो गया, विपसना के थुरो और जहां कोई क्रिया और कोई प्रितिकर नहीं थी, उस नौमे ध्यान से वो जब बापिस आये, तब जा के वो बुद्ध बने, नौमा ध्यान क्या है, आठवा ध्यान क्या है, यह ध्यान जब मैं आपको बताऊंगा, तो इसमें मैं आपको समझाऊंगा कि ध्यान कितने प्रिकार की होते हैं, अभी निच की बात कर रहे हैं, तो निच बहुत उचा सब है, मगर यह जितने भी भिकू और भिकुनी थे, जो अरत थे, जब यह निच की प्रिक्टिस करते थे, निततागी प्रिक्टिस करते थे, परमानेल्स की प्रिक्टिस करते थे, इनका ग्यान बहुत ज़्यादा उपर जाता था, और जितने भी भारत के लोग थे, वो उस ग्यान की देशना सीखते थे, तो उनका ग्राब बहुत उपर रहता था उन्हीं लोगों को निच कहा गया और बाद में निच कहा गया और जब उनके 5 सील छले गए उनके अच्छे गुण चले गए और उनको खराब गुण दे दिये गए खराब बाते उनको सिखा दिये गई पांच बातों को उल्टा करके उनको दे दिया गया है तो यही निच्च सब्द बहुत inferior, बहुत down और बहुत बेकार का बन गया आज के समय में गाली बन गया जब लोग पंसील अपना लेंगे तो यही निच्च सब्द निच्च बन जाएगा और फिर यह और उपर हो जाएगा, अपनी गलोरी पाजाएगा धन्यवाद का vistवस पाएगा गएगा इनक बने फिरे टन्हागा ऑन्यवाद और रही जाएगा झाल झाल कर दो अ कर दो कर दो दो